जय हिंद सभी फौजी pensioner बंधु, आज आपके लिए बड़ा ही खुशखबरी भरा खबर लाया हूं। हाँ मित्रों, जिसके लिए हम सब पाँच वर्षों से, पिछले पाँच वर्षों से इंतजार कर रहे थे, वह आज आ गया धमाका के रूप में। OROP three, one rank one pension three third version. हम लोगों ने अभी OROP 1 देख लिया, 2 देख लिया और अब 3 देखने जा रहे हैं। हम यहाँ विस्तार में बात करेंगे। कई लोगों का यह कंप्लेन होता है हमारे प्रिय मित्रों का कि आप थोड़ा लंबा वीडियो बनाते हैं। इसी को मद्देनजर रखते हुए हमने एक सीरीज बना लिया, श्रृंखला बना लिया, जिसमें हम टुकड़े टुकड़े में करेंगे। तो यह उस सीरीज का पहला वीडियो है जहां की आप इंट्रोडक्शन के रूप में देखेंगे कि किस तरह से OROP 3 को हम धमाका की श्रेणी में रख रहे हैं। तो यहां आप देखेंगे इस वीडियो के तहत कि OROP 3 जो कि लगभग सबको धमाका के जैसा ही लगेगा, लगभग 90% जो रैंक हैं, क्वालिफाइंग सर्विस वाले हैं, ग्रुप वाले हैं, इनको लाभ हो रहा। कुछ लोग ऐसे हैं सूबेदार या कुछ लोग जिन्हें नहीं हो रहा है, तो वह भी एक धमाका के साथ आगे बढ़ें और फिर इसका रिवाइज वर्सन होगा। आप इस वीडियो में देखेंगे कि मैं संक्षेप में OROP का इतिहास के बारे में बात करूंगा, इसके माइलस्टोन, अभी तक कौन-कौन से स्टेप्स इसने OROP 3 पूरा कर लिया, इसके कौन-कौन से खास बिंदु हैं, इस पर हम आप पर चर्चा करेंगे, और OROP 3 के क्या-क्या लाभ हैं, फायदे हैं, इसके टेबल के एनालिसिस, तमाम बात को हम आपके समक्ष प्रस्तुत आज करने जा रहे हैं। यहां आप देखेंगे कि यह OROP 3 जो कि डिफेंस pensioner के लिए, एक्सक्लूसिव डिफेंस pensioner, फौजी बंधुओं के लिए है। हालांकि हमारे ही डिफेंस डिपार्टमेंट में ही जो सिविलियन काम करते हैं उनके लिए लागू नहीं है, सिर्फ फौजी बंधुओं के लिए जो यूनिफॉर्म में रहते हैं और उनके परिवार के pensioner, पारिवारिक पेंशन जो वीर नारियां होती हैं वो भी कवर हो रहे हैं। यह OROP 3 जैसा हम सब अवगत हैं कि 1 जुलाई 2024 से लागू होगा और जो 30 जून 2024 तक जो रिटायर हुए हैं ये सब इसमें कवर होने जा रहे हैं। यानी कि 1 जुलाई 2024 से पहले जो भी रिटायर हुए हैं ये सब कवर होंगे। मित्रों, हम आप सबों से विनम्र निवेदन करते हैं कि Living Happily channel में अगर अभी आप पहली बार आए हैं तो अवश्य ही सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करके पूछें, बताएं, अपने सगे संबंधियों के साथ भी साझा करें। इससे यूट्यूब का एल्गोरिथम इस तरह से है कि Living Happily को आपकी तरह ही बढ़ने का, ग्रोथ का, विकास का एक अच्छा अवसर मिलेगा, ताकि हम बेहतर बड़ी से बड़ी टीम लेकर प्रमाणिक जानकारी आपके समक्ष प्रस्तुत कर सकें। आप बेल आइकन अवश्य ही पुश करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले। अब मैं बात करता हूं संक्षेप इतिहास की। हमने अभी तक जान चुका, आप लाभार्थी भी हो चुके होंगे OROP 1 का। OROP 1 का जो pcda प्रयागराज का सर्कुलर था, इसका नाम है ट्रिपल फाइव, फाइव हंड्रेड फिफ्टी फाइव, जो कि जारी किया गया था फोर्थ फरवरी टू थाउजेंड सिक्सटी को, सिक्सटीन को। इसके एप्लीकेबिलिटी का जो डेट था फर्स्ट जुलाई 2014 से, जो कि चार किस्तों में, फोर इंस्टॉलमेंट में हमें एरियर मिले थे। और जो वीर नारियां हैं, फैमिली pensioner हैं या अवार्डी हैं, इन्हें सिंगल एक मुश्त लमसम में दिया गया था। इसके बाद आता है OROP 2। OROP 2 का सर्कुलर का नंबर जो है triple six, six hundred sixty six है, जो कि इशू किया गया था ट्वेंटिएथ जनवरी 2023 को। इसका रिवीजन का जो एप्लीकेबिलिटी डेट था ठीक OROP 1 से पाँच साल बाद, यानी कि फर्स्ट जुलाई 2019 से। यह भी चार किस्तों में दिया गया था और वीर नारियां को लमसम एक मुश्त दिया गया था। अगर OROP 3 के लाइन माइलस्टोन की बात करें कि क्या-क्या दूरियां अभी तक ये कवर कर लिया, तो सबसे पहले जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा कैबिनेट अप्रूवल इसे मिला, इन प्रिंसिपल सैद्धांतिक जो अनुमोदन मिल गया इसको सबसे पहले। उसके बाद OROP 3 का नोटिफिकेशन हो गया, जो कि टेंथ जुलाई 24 को मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा किया जाता है, लेटर नंबर 1, ये letter number so and so के द्वारा। तीसरा माइलस्टोन है कंकरेंस मिल गया इनको फाइनेंस डिवीजन, जो इनके अंदर ही है, फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर ही, 12 अगस्त 2024 को इनको मिल गया था। इसके बाद अगला आता है पॉलिसी लेटर, जो कि बड़ा ही अहम है, जो अभी सबसे रिसेंट घटना है, DESW, जो कि department of ex serviceman welfare ministry of defence ministry के अंदर ही सेना भवन न्यू दिल्ली में स्थापित है। यह फोर्थ सितंबर 2024 को ये पॉलिसी लेटर जारी किया और इसी पॉलिसी लेटर पर ही आगे की कार्रवाई संपूर्ण निर्धारित है। इसी पॉलिसी लेटर का ही एग्जैक्ट जो भी टेबल दिए, जो भी पॉलिसी, सब pcda प्रयागराज के द्वारा लागू होना है, जारी करना है OROP 3 का सर्कुलर। आपने अभी तक देखा कि ट्रिपल फाइव OROP 1 का था, ट्रिपल सिक्स OROP 2 का था, तो हम अनुमान कर सकते हैं कि ट्रिपल सेवन OROP 3 का होने वाला है। सर्कुलर जारी हो जाने के बाद यही सर्कुलर का कॉपी जो सारे बैंक हैं, PDA हैं, जो कि अभी भी 2% 5% काम कर रहे हैं, और sparsh जो कि मुख्य एजेंसी आज हो गई है, पेंशन डिसबर्सिंग एजेंसी, इनके पास जाएगा और फिर उसी टेबल के आधार पर ये पेमेंट करना, एरियर करना शुरू कर देंगे। तो यह तो छः माइलस्टोन है, छः माइलस्टोन में चार ऑलरेडी पूरे हो गए, दो भी पूरे हो जाएंगे। उम्मीद है महीना के अंदर यह हो जाएगा और हम उम्मीद कर सकते हैं कि दिवाली बम्पर के रूप में <laughs> या दिवाली से पहले आ जाए, जिसमें दो या तीन महीने का हमारा एरियर भी रहेगा। अब हम बात करते हैं OROP-3 के सेलिएंट फीचर्स की, जो कि मुख्य बिंदु है। मुख्य बिंदु में यह आप देख लीजिए कि हर पाँच साल के बाद इसे रिवीजन का प्रावधान किया गया, जो कि OROP 1 में ही ऐसा बनाया गया था। यह फ्लॉलेस हो, बिल्कुल फास्ट हो, क्विकन हो, इस प्रोसीजर बिल्कुल स्मूथ हो, इसके लिए यहाँ डिटेल्ड टेबल बनाए गए हैं, 121 टेबल। यही संख्या OROP 2 के लिए भी था और यहाँ 265 में पेजेज में एलोबरेटली हर pensioner के, फैमिली pensioner के जो जो कवर हो सकते हैं सारी बातों को यहाँ कवर किया गया है। टाइप ऑफ पेंशन कौन कौन से कवर हो रहे हैं OROP-3 में, तो इसमें रिटायरिंग होंगे, सर्विस pensioner होंगे और स्पेशल पेंशन होंगे। यहाँ OROP-3 में डिसेबिलिटी के तहत आते हैं invalid, liberalise disability, war injury pension including disability element, impairment relief होते हैं, वार इंजुरी एलिमेंट होते हैं, वार इंजुरी रिलीफ होते हैं, तो ये सब कवर होने जा रहे हैं। अगला है इसमें ordinary, special, liberalise family pension cover होंगे, जो कि किसके लिए कवर होंगे, तो यहाँ कमीशन्ड ऑफिसर रहेंगे, ऑनरी कमीशन्ड ऑफिसर जिसमें ऑनरी फ्लाइंग ऑफिसर होते हैं, ऑनरी फ्लाइट लेफ्टिनेंट होते हैं, जेसीओ होते हैं जिसमें J W O, warrant officer, M W O होंगे, ये सब कवर होंगे, और अदर्स जिसमें sergeant, couple, L S C, S C, ये सब कवर होते हैं। इसके साथ ही एन सी जो कि एयरफोर्स में ज़्यादा होते हैं, बाकी सब में बड़े कम होते हैं, नॉन कम्बटेंट इनरोल्ड, इन सब के लिए यह लागू होगा। यहाँ कौन-कौन कवर होंगे, तो निश्चित है हमारे डिफेंस पेंशन, डिफेंस फोर्सेस की जैसे ही बात की जाती है तो सबसे बड़ा भाई आर्मी है, फिर एयरफोर्स है, नेवी है, तो इन तीनों के तो होना ही होना है। इसके बाद डीएससी जहां के री एम्प्लॉय होके जाते हैं आर्मी, एयरफोर्स, नेवी से, जो दूसरी पारी के लिए जाते हैं, सेकेंड री एम्प्लॉयमेंट के ऑप्शन के लिए जाते हैं। फिर टेरिटोरियल आर्मी को भी इससे लाभ मिलेगा। कुछ समय के लिए एक स्पेशल स्किल के साथ अपने एक्सपीरियंस लेने के लिए टेरिटोरियल आर्मी में ज्वाइन होते हैं, इस तरह से प्रावधान है, उन्हें भी इसका लाभ मिलेगा। जो रिटायर्ड हैं या डिस्चार्ज हो चुके हैं, रिटायर्ड मतलब वो पूरे अपने टर्म को पूरा सुपर एनुएशन, और डिस्चार्ज मीन्स पॉलिसी के तहत 20 पर, 23 पर, 26 पर, 29 पर, इस तरह से जो भी डिस्चार्ज का कैटेगरी बना हुआ इस तरह से। इसी के साथ साथ इनवैलिडेटेड आउट हैं जो सर्विस के द्वारा हुए हैं या उनकी मृत्यु हो गई है सर्विस में रहते या सर्विस के बाद, तो ये सब कवर होने जा रहे हैं। इसके साथ ही कुछ एक्सेप्शन है जो कि अपने मर्जी से ही बाहर गए हैं, उन्हें यहाँ फायदा नहीं मिलेगा। यहाँ रेट ऑफ पेंशन की बात करता हूँ कि कई लोग अभी तक जो टेबल आया है इसे आधा अधूरा लोग ने देखा है, तो आप यह यहाँ गांठ बांध के रख लीजिए, मैं बार बार नहीं बोलूँगा क्योंकि सेम चीज़ को रिपीट करने से वीडियो बड़ा हो जाता है। मैं कोशिश करूँगा कि कोई रिपीट ना हो। तो जो भी pensioner हैं या फैमिली pensioner, वह यह ध्यान दें कि आज के समय में जो भी उनका पेंशन मिल रहा, एक रुपया भी उनका कम नहीं होगा। इसे बोलते हैं पेंशन प्रोटेक्शन। आपके एडवांटेज में ही किया जाएगा, डिसएडवांटेज आपको नहीं दिया जाएगा। भले ही टेबल में लेस है, कई लोगों का OROP 1 के अनुसार ज़्यादा मिल रहा था, OROP 2 में घट रहा था, लेकिन उनका नहीं घटा, जो मिल रहा था वही मिल रहा। वही हाल OROP 2 से 3 भी होना। 2 में अगर आपको ज़्यादा मिल रहा है तो ज़्यादा ही मिलेगा, भले ही टेबल के अनुसार माइनस ही क्यों ना वैल्यू दिखाए। हम इस बातों को विस्तार में जब टेबल का एनालिसिस करेंगे तो दिखाएंगे। तत्काल OROP 3 के एप्लीकेबिलिटी किन पर लागू हो रहा, तो सारे डिफेंस pensioner जो कि मैंने बात किया और फैमिली pensioner, वो रिटायर्ड हो सकते हैं, डिस्चार्ज हो सकते हैं, इनवैलिडेटेड आउट फ्रॉम सर्विस हो सकते हैं या उनकी मृत्यु हो गई हो, ये सब कवर होने जाएंगे। कमीशनड ऑफिसर होंगे, ऑनरी कमीशनड ऑफिसर होंगे, जेसीओ होंगे, अदर्स होंगे, नॉन कम्बटेंट ई जो इनरोल्ड होते हैं, एनसीए होंगे, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स के होंगे, डीएससी के, टेरिटोरियल आर्मी के, और एक्स स्टेट फोर्सेस जो कि पेंशन, फैमिली पेंशन जिनको मिल रहा है वो भी इसके लाभार्थी बनेंगे। यहाँ जो नॉन अप्लीकेबिलिटी है, किन्हें इसका लाभ नहीं मिलेगा, तो उसमें UK, HK, SRA, KCIO pensioner है। कुछ कैटेगरी का पेंशन है जो कि pcda allahabad अभी उन्हें पेंशन दे रही है। कुछ हैं ऐसे केसेस भी, पाकिस्तान और बर्मा आर्मी के pensioner भी हैं, इन सबों को यहाँ नहीं लाभार्थी बनाया जाएगा। कुछ रिजर्विस्ट pensioner होते हैं जो कि कुछ ही समय के लिए कुछ कारण से बाहर चले जाते हैं, फिर भी उन्हें पेंशन मिलता है एक फिक्स अमाउंट, लेकिन ये टेबल में उनके लिए लागू नहीं होगा। एक्सग्रेसिया पेंशन जिसको मिल रहा, किसी खास कारण से मिल रहा है एक्सग्रेसिया, मर गए हैं pensioner या साल दो साल के बाद ही उनका कोई ऐसा हो गया कि अब सर्विस कंटिन्यू नहीं कर सकते हैं, तो इस ग्रेसिया भी यहाँ कवर नहीं हो रहा। प्री मैच्योर रिटायरमेंट अगर लिए हैं, वो अपने मर्जी से गए हैं, तो वो भी कवर नहीं होंगे। और यहाँ डेट भी दिया हुआ है कि अगर फर्स्ट जुलाई जुलाई 14 के बाद या उस दिन या उसके बाद अगर रिटायर हुए हैं तो कवर नहीं होगा, अपने मर्जी से गए हैं तो। यहाँ अब मैं बात करूंगा कि वो कौन सा मेथोडोलॉजी है जिसके तहत ये टेबल सारे बने हैं, फिलॉसफी क्या है। क्योंकि अगर हम फिलॉसफी नहीं समझे तो हमें तरह तरह की एनोमली दिखेगी और फिर हम कंप्लेन देंगे या दुखी होंगे या सोशल मीडिया पर निगेटिव कमेंट देंगे। मेरा यहाँ आपको बताने का मकसद सिर्फ एज it is उन्होंने जो फिलॉसफी बनाया है उसको मैंने रिसर्च किया, पढ़ा, अध्ययन किया और उसके आधार पर बना रहा हूँ। अब ये मत समझिए कि मैं इस सर्कुलर के पक्ष में हूँ या विपक्ष में हूँ, जो भी है उसे मैं एज it is बताने का आपको प्रयास करूँगा। यहाँ मूल बिंदु यह है कि मिनिमम और मैक्सिमम उस रैंक के, उस ग्रुप के, उस क्वालिफाइंग सर्विस के क्या मिनिमम वैल्यू है और क्या मैक्सिमम है, इसके जो एवरेज वैल्यू आ रहे हैं ये दिए गए हैं। कौन से डेट के? तो 2023 के इंटायर जो डाटा है उस पर इसे ही बेस मान के इसे सारे टेबल का बनाया गया है। यहाँ क्वालिफाइंग सर्विस हमारे पेंशन के लिए आप जानते ही होंगे कि क्वालिफाइंग सर्विस जो है बड़ा ही अहम भूमिका निभाता है और कई जगह ऐसा हुआ है कि क्वालिफाइंग सर्विस ज़्यादा है लेकिन पेंशन उतना ही फिक्स किया गया है। तो ये इस तरह से हो जाता है कि कई जगह क्वालिफाइंग सर्विस जो आपका है उसमें या तो जीरो रहे हैं या कम डाटा रहे हैं, इसके वजह से वो डाटा कलेक्ट नहीं हुए हैं, तो फिर नीचे वाले अवेलेबल थे तो नीचे वाले और ऊपर वाले को कवर कर लिया गया है। तो इसमें आप देखेंगे कि कई लोग को माइनस भी चला गया है या बराबर रह गया, तो कई लोग ये दुखी होंगे कि हमें हायर क्वालिफाइंग सर्विस होते हुए भी हमें रिवीजन नहीं किया गया, अपवर्ड रिवीजन। तो ये एक एनोमली है, इसमें गवर्नमेंट को निश्चित ध्यान देना चाहिए। चूंकि हर व्यक्ति का सैलरी हर साल बढ़ रहा है तो पेंशन घटने का या पेंशन स्टैग्नेट होने का मतलब नहीं हो जाता। जब OROP-3 कल्याण के लिए, लोगों के रिवीजन के लिए, बढ़ने के लिए है, तो फिर कोई भी ऐसा लॉजिक इसमें क्लाउज में होना ही नहीं चाहिए कि वो वहीं रह जाए। हमें लगता है, ये मेरा एक व्यक्तिगत विचार है कि जब सैलरी हर साल तीन परसेंट बढ़ रहा है तो पेंशन भी तीन परसेंट हर साल बढ़ना चाहिए। इसमें क्या दुविधा है, क्या संदेह है? तो इस तरह से क्यों नहीं टेबल बनाया गया? टेबल बनाने के पीछे कौन सा फार्मूला लगाया गया, ये शायद सॉफ्टवेयर वाले ही जान पाते होंगे। कोई क्लियर कट हमने पूरे टेबल का अध्ययन किया, मैं टेबल का विश्लेषण आगे करूंगा, कोई भी ऐसा टेबल नहीं उसके फिलॉसफी दिखे। हालांकि वो सब के पीछे एक ही थीम होना चाहिए था कि सबका अगर तीन परसेंट पर ईयर है तो पांच साल के बाद हो रहा, तो फिफ्टीन परसेंट तो ऐसे ही इंक्रीज हो जाना चाहिए था, लेकिन यहाँ नहीं दिख रहे हैं, कई निगेटिव में भी जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं एनोमली है। और मुझे लगता है इसे सरकार देखेगी, pcda allahabad देखेगी, अगले बार में देखेगी या एनोमली के बाद देखेगी। तत्काल हम उस पहलू पर न बात करके एज it is जो orop 3 का है उस पर मैं फोकस करना चाहूँगा अपने वार्ता को आज का।
OROP-3 के अगले जो हैं, जो मेथोडोलॉजी में उन्होंने लिया है रैंक, रैंक के साथ भी आप यही देखेंगे कई जगह टेबल में कि हायर रैंक को भी लोअर रैंक के बराबर दिया जा रहा है, या कई जगह तो कम भी हो गए हैं अपवाद के तौर पर। यहाँ भी वही हो रहा, उनके रैंक, उनके ग्रुप और उनके क्वालिफाइंग सर्विस तीनों को जब देख के जब मिनिमम और मैक्सिमम का एवरेज लिया जा रहा है तो बहुत ही नीचे जा रहा है। तो यहाँ स्लैब बना दिया गया है। आप देखेंगे कि 4-5 स्लैब या 3 साल के लिए भी 21 ईयर्स, उससे ज़्यादा 23 ईयर्स, सब का पेंशन बराबर रखा गया। तो इसी वजह से यहाँ हो गया। थर्ड फैक्टर है, कई लोगों का कोई रिवीजन नहीं हुआ है, अनअफेक्टेड रह गया है, जीरो आ गया है। तो ये भी वही सब कारण है कि अगर कम हो रहा है तो कम नहीं करके वहाँ जीरो पर रख दिया गया है, माइनस नहीं किया गया है, ताकि किसी को डिसएडवांटेज ना हो, चाहे वो फैमिली pensioner हो या pensioner हो। यहाँ जो भी इंप्लीमेंटिंग इंस्ट्रक्शन है सेम OROP-2 का ही है। OROP-3 में इतने इन्हेंस नहीं दिए हैं इन्होंने मेथोडोलॉजी, सीधा ही बोल दिया है कि आप orop 2 को कवर करें। चूंकि sparsh के पास ही चला गया, 95-98% आप रख लीजिए कि उन्हें ही करना है, PDA को इसमें कोई और कोई PDA बचा नहीं। और बाकी जो भी टर्म एंड कंडीशन थे वो सब orop 2 को ही कॉपी यहाँ किया गया है और सीधे बता दिया गया है कि आप उसी के अनुसार होगा। तो यह orop 3 का धमाका था। आप अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करके पूछें, बताएं, अपने सगे संबंधियों के साथ साझा करें और बेल आइकन तो अवश्य ही पुश करें। अब मैं आपको टेबल का एनालिसिस, वो सब टेबल का एनालिसिस करके बताऊंगा कि किस तरह से आपको वो टेबल होने जा रहा है। तो अभी तक आपने वीडियो देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं अब आपको जय हिंद करता हूं और अगली यात्रा में लेके चलता हूं, जहां कि मैं पूरे टेबल का विश्लेषण करूंगा। मुझे लगता है यह वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा ना हो जाए, इसके लिए मैं टेबल की अलग से वीडियो आपको बना के दिखाऊं तो ज़्यादा बेहतर हो, इसलिए मैं तत्काल इस वीडियो को यहीं पर रोकता हूं। जय हिंद।